बिजली कर्मियों के हर्ताल का असर अब सीधे सीधे आम जन जीवन को प्रभवित कर रहा है हम आपको तस्वीरों के माजम से दिखाएंगे कि किस तरह से लोग परिसान होके पानी के लिए कालोनी कालोनी घूम रहे हैं और पानी की हालत है कि कहीं भी आता हुआ देखने को मिल नहीं रहा है क्योंकि बिजली नहीं होने करना लोग सुबर सुबर पानी की समस्या से जोशते हुए देखने को मिले हैं कुछ लोग है उनसे बात करते हैं किस तरह की समस्या हो रही है और लाइट की ज्यादा दिक्कत है मच्छड भी हो रहा है इधर यह और तमाम मंदिरों किसी तरीके से जीवन यहापन करने के लिए हम लोग इधर उदर से जन्रेटर का चंदा लगा करके हम लोग पूजा पाट कर रहे हैं किस तरह की परसानी उठानी पड़ रही है और क्या चाहते हैं आप लोग क्या बिजली विवाग और सरकार के बीच कम्यूनिकेशन जो गाइप हुआ है वो जल्ली दूर हो जाएं और हम लोगों को बिजली सुचारू रूप से मिलने लगे क्योंकि हम लोग काफी परसान हो ग समस्या से आप लोग जूषते हुए देखने को मिलने हैं क्या परसानिया उठानी पढ़ रही है और इससे बढ़के क्या परसानी हो सकता है कि बिजली नहीं है तिन चार दिन हो गया चार दिनों से बिजली नहीं है इसे साफ सफाई नहीं हो पा रहा है, मुर्ती कोई धुला नहीं पा रहा है, और यहाँ परिशानी इतनी बढ़ गए है कि सब बच्चे लोग असनार नहीं कर पा रहे हैं, समय से इसकूल नहीं जा पा रहे हैं, खाना बनाने में दिखते हैं। देखने के मिल लई है, इसके साथ ही आपको एक तस्बीर और दिखाने चाहेंगे, कि जिस तरह से लोग बिजली की समस्या से जूज रहे हैं, वहीं दूसरी तरफ लोग जनरेटर, घरों के बाहर जनरेटर लोग लगा के बिजली और पानी की बेवस्था कर रहे हैं, क्योंकि इसके साथ नमीन पांड़े, एबीपी गंगा, वाराणसी.